दिग्रश शहर पर जहार एक तरप कुर्णा के बड़ते प्रकोब की तलवार लटक रहे हैं वही एसापूर स्थित कोविड केर सेंटर में जारी लाप परवाही का नसारा हैरत में डाल रहा है यहां बदवार को स्वेच्छा से टेस्ट के लिए आए लोगो और खास कर गर्बवती महिलाओ पर कोविड के डॉक्टर्स और कर्मचारियों की लाप परवाही के चलते वापस लोटने की नौबत आ गई है लोगों के मुताबिक यहां तीन दीन से बगेर कोविड नाइटीन टेस्ट के खर लोटने पर मजबूर हो रहे है आए देखते हैं क्या है यह मामला दिगरश शहर के पास इसापूर में स्तेथ कोविड केर सेंटर में कल तक कोविड नाइटीन के लिए मानों किसी जागरुता केंदर की तरच पर काम जारी था यहां शामिल हुए संधिक दकुल्णा मरिजों की आवभगत और उपचार में भी कमी नहीं थी लोग खुद यहां आने के बाद यहां पूरे सेवा भाव से सयोग और उपचार करने वाले कोविड सेंटर के डॉक्टरों और करमचारियों की तारीफे करते ठक नहीं रहे थे लेकिन बुद्भार को जो मंजर यहां देखा गया वो चौकाने वाला था यहां स्वेच्छा से COVID-19 टेस के लिए आए लोगों पर वापस लौटने की नौबत आ पड़ी इस संधर में लोगों ने इन BCN को बताया कि वे बीती तीन दीनों से यहां आकर वापस लौट रहे हैं उनके मुताबिक यहां कोई सयोग नहीं दे रहा बालूम हो कि किसी भी नीजी या सरकारी अस्पताल में डिलेवरी के लिए दाखिल होने वाले महिडा को COVID-19 टेस्क प्रमान पत्र दिखाना आवश्य करार कर दिया गया है ऐसे में अपसोसनाक की बात है कि गर्भवती योती ने COVID-19 के गैर जिमेदार रवे की शिकायत करते हुए अपनी आबीती सुनाई है हम तिन दिन से वापस जा रहे हैं ते दो-तिन दिन हो गया आखिल लेकिन है पर कोई पर दोक्तर बोलते हम कोर्नों का टेस्ट बता और रिपोर्ट बता और भी बाद में ही लेंगे अब तक नहीं लेके अब क्या करना है बुधवार की दो पर को दिगरस कोविट केर सेंटर पर टेस्ट कराने के लिए आए लोगों ने भी यहां कि समस्या आउपर अपने नाराज की चाहिर की है जातों लेडीज है गरुदर माता तेना खुप्त रास होता है वाजीब अजीब लेगे में काम करता हूँ बैंक में जॉब करता हूँ मैं चार दिन से आ रहा हूँ और यहां तो कोई सर्व अगरा नहीं है यहां करने वाला कोई नहीं है तो हम तीन चार दिन से आपत जा रहे हैं और कैसा है और सब लोग यहां पे लेडीज बगिर भी आई है फ्रेग्नेंट है वो भी आई और वो तीन-चार दिन से उन्हें चक्रा मार रहे है तो उनकी तखली बूरी आने जाने के लिए और यहां पर कोई प्रेंट्स बगिर क कोई तब लोग वीगर नहीं है आपट चेक करने के लिए तो हमारा कैना है मेरा कैना इक है कि जैसा हम आउंस सब चेक करने के लिए लोग आ रहे हैं तो यहां पर थोड़ा सा महां भी थार्फारी करने होना वीगर की लिए शीजा है को अहीं अपने देश को भी बढ़ा गर तलब है कि वद्भार को प्रक्त समस्याओं के चलते जब लोगों ने स्थानिय तैसलार से इसकी शिकायत की तब कही जाकर कोविड केर में कारियरत स्वैप टेक्नीशन लोगों के स्वैप लेने के लिए राजी हुए जिसके बाद गर्ववती माता और सही ज़्यादा बिमार कुछ लोगों की रैपिड एंटीजिन टेस्ट की गए जबकि अन्य लोगों के स्वैप लेकर उन्हें आर्टी पीसी आर्टेस्ट लेकर उन्हें यातमाल भीजा जाएगा ऐसी जानकारी सूत्रों ने दी है इस पूरे मामले पर कोविड केर के सूत्रों ने बताया कि यहां कल तक दो स्वैप टेक्नीशियन कारियर थे जिसमें से एक की तबीय खराब होने से वो छुटी पर है इसे में अन्हें टेक्नीशियन के तो स्योग और कोविड केर के जिम्मेदार अधिकारियों के बीच तालमेल के कमी से यह समस्या निर्मान हुई गौर तलब है कि दिगरस कोविड केर का यह आप तक का काम काफी हद तक सरहानिया है ऐसे में आप से तालमेल और सयोग में कमी के कारण इसका खामियाजा कई दिग्रस्वासियों को ना भुगतना पड़े इसका ख्याल कोविड केर से जोड़े हर करमचारी और टेकनी शेयन को रखना जरूरी है इन बीसे नियूस के लिए जुबेर खान की रिपोर्ट